हेलो फ्रेंड्स तो आज मैंने पर्चेस करा Amazon से OnePlus Nord का CE4 Lite तो आज हम देखेंगे इसी का रिव्यू तो अगर आपने अभी तक मिला चैनल सब्सक्राइब ने किया ना तो सबसे पहले तो जाके चैनल सब्सक्राइब कर दो तो चलो अब हम इसकी अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं और देखते हैं कि ये फोन कैसा निकला है सबसे पहले देख लेते हैं इसकी पैकिंग और देखते हैं कि Amazon वालों ने इसको कैसे पैक करके भीजाए सो डैट अगर आप किसी को गिफ्ट भी करना चाहो तो आप पहले ही देख लो कि ये फोन कैसे पैक होके आएगा सो टन टरान ये आगया है हमारा सुन्दर सा फोन और मैं इतनी एक्साइटेड हुना है इससे उपन करने के लिए मुझे पता है आप भी बहुत एक्साइटेड होगे और आप भी चाते होगे कि मैं जल्दी ये फोन खोलूं तो चलो अब हम फटा फट इस फोन को उपन कर लेते हैं तो सबसे पहले ही बॉक्स उपन करते ही आपको मिलेंगे नॉड के स्टिकर्स और एक मोबाइल कवर और साथ में मिलेंगे कुछ डॉक्यूमेंट्स और रेड केबल कलब का कार्ड जिसको की स्कान करके आपको डिफेंट डिफेंट बेनिफेंट्स मिल जाएंगे तो आप देख सकते हो इस फोन की लुक कितनी मुस्त है जो की है फिंगर प्रिंट मैगनेट के साथ और इसमें टू कलर्स आपको मिल जाएंगे वान इस सिल्वर और अनादर वान इस ब्लू तो चलो अब आपको दिखा देते हैं इसके आगे से और पीछे से प्रॉपर लुक ये फोन आता है फ्लैट साइड्स के साथ और स्मॉल कैमरा मॉडिूल्स के साथ और पोर्ट्स और बटन्स की बात करें तो देर्ज़ स्पिकर ग्रिल यूएस्ब टाइप सी नीचे माइक्रोफोन और 3.5 mm का जैक लेफ्ट हैं साइड में आपको सिम का ट्रे मिल जाएगी राइट हैं साइड पे पावर अन उफ बटन और वॉल्यूम रॉकर और इस फोन में आप देख सकते हो कि डिस्प्ले भी अपग्रेड हो गया है तो अगर इस फोन के वेट की बात करें तो ये है टोटल 189 ग्राम का और इसमें आपको मिल जाएगी 5,000 mAh की बैटरी और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी डिस्प्ले बढ़ी होगी है और अपग्रेड़िड होगी है तो जो पहले वाली डिस्प्ले थी वो थी IPS LCD और जो अवाली डिस्प्ले है वो है AMOLED तो जो AMOLED डिस्प्ले है वो है 6.67 इंचिस का with 120 Hz और इसकी ब्राइटनेस भी बढ़के होगी है 2100 nits पी और ये फोन आपको मिल जाएगा Amazon पे 8GB RAM के साथ और 128GB स्टोरेज के साथ वो भी 19,999 का और जो आपको इसका चिपसेट मिलेगा वो है Qualcomm Snapdragon 695 5G और इस फोन में आपको दो तरह के विरेंट मिल जाएगे तो अगर इसके स्पीकर्स और डिस्प्ले की बात करें तो दोनों अच्छे हैं इस फोन में आपको मिलेगा in-display fingerprint sensor और इसमें आपको face unlock option भी मिल जाएगा और अगर हम इसके camera की बात करें तो इसमें 16MP front camera मिल जाएगा and 50MP Sony LYT600 camera with OIS and 2MP depth assist camera तो अगर इसके हम other features की बात करें तो जो इसमें operating system use किया हुआ है वो है oxygen OS का इसके charging type है USB type C charging होगी और जो sim की tray है that is dual sim tray और आपको इस phone में कुछ unique features में मिल जाएगे जैसे कि reversible charging मिल जाएगा and AI smart cutout मिल जाएगा which can be used to edit photos, choose and personalize cutout selection and share them with a single tap तो इस range में ये phone बहुत ही बढ़िया है और इसमें बहुत ही सारे features हैं तो आज की वीडियो इतनी ही मिलते है नेक्स वीडियो में बाई